ये
भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई है और भ्रष्टाचारी अगर हैं, अगर प्राइमा फेसाई प्रथम दृष्टिया सबूत हैं arvind kejriwal के खिलाफ, तो इसे राजनीतिक विच हंट क्यों बता रही हैं प्रियंका आप? भ्रष्टाचारी के खिलाफ तो कार्रवाई होनी चाहिए ना।
सभी को नमस्ते संदीप जी। भ्रष्टाचार के खिलाफ पुरजोर तरीके से कार्रवाई होनी चाहिए और हमारा कोई भ्रष्टाचारी निकले तो डबल सजा देनी चाहिए, इसमें कोई दो राहें नहीं है। पर हमारे साथ जो हो रहा है वो विच हंट, पॉलिटिकल विच हंट हो रहा है। ऐसे तो जब से हम सत्ता में आए हैं तब से ही हो रहा है, बट पिछले दो साल से कुछ ज्यादा हो गया क्योंकि मोदी जी को समझ नहीं आ रहा arvind kejriwal जी को रोका कैसे जाए। आप देख लीजिए कि दो साल हो गए और पीएमएलए में सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट क्या होता है कि प्रोसीड्स ऑफ क्राइम होना चाहिए। दो साल हो गए, आपके मीडिया में स्टोरीज आती है पर कहीं चवन्नी की रिकवरी नहीं हो रही। दो साल हो गए, इन्वेस्टिगेशन ऑन गोइंग है पर हम, हम जेल के अंदर हैं। सारे हीनस क्राइम्स, चाहे वो टेरर, टेरर फंडिंग हो। अच्छा ये सुनिए, टेरर फंडिंग का संजय, संजय सरोज कल भाजपा में शामिल हो गया, जिसके ऊपर आरोप था कि पाकिस्तान से निर्देश, पाकिस्तान के निर्देश पे भारत, भारत में वो टेरर फंडिंग करते थे। वो इनको ठीक लगता है, वो भाजपा में शामिल हो गया कल। पर हम जिसके पास आपको कोई सबूत नहीं मिल रहा, कोई आपने इतनी सारी रेडें कर ली, कुछ नहीं मिल रहा, हम जेल में लैंग्वेज कर रहे हैं क्योंकि पीएमएलए कानून में इन्होंने ऐसे संशोधन कर दिए। दूसरी चीज संदीप जी, आपने एक बड़ा अच्छा पॉइंट बोला शरत रेड्डी का, उसमें आपको मैं एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट बताती हूँ। शरत रेड्डी पहले जब उन्होंने स्टेटमेंट दी, कहीं उन्होंने कोई नाम नहीं लिया arvind kejriwal जी का, किसी का नाम नहीं लिया। दूसरी स्टेटमेंट दी तब भी कोई नाम नहीं लिया। तीसरी स्टेटमेंट के बाद सडनली उनको उन नाम भी, तीसरी स्टेटमेंट में उन्होंने नाम लिया और उसके बाद के उनको बेल मिल जाती है। किस रीजन पे? कि उनकी बैक में पेन है। पीएमएलए में रेगुलर बेल मिल गई उनको बैक पेन के लिए, और ईडी ने अपोज नहीं किया। ईडी ने अपोज नहीं किया तो बेल मिल गई, क्योंकि कानून के तहत तो मिल नहीं सकती थी, उनको बेल मिल गई। उसके बाद सडनली 45 करोड़ का चंदा, 45 करोड़ का चंदा जा रहा है, जो एक फैक्ट है, anyone can check it, जो आपने भी बताया, जो भाजपा को गया और वो अप्रूवर बन जाते हैं।
हाँ, साढ़े चौंतीस करोड़ का भाजपा को गया।
क्या चल रहा है ये?
पर प्रियंका एक चीज बताइए, एक वो पुरानी कहावत है ना, चोर की दाढ़ी में, हाँ, चोर की दाढ़ी में तिनका।
मतलब हम लोगों को, हाँ, 44.5 जी।
भाई नौ समन दिए गए arvind kejriwal को, समन का जवाब क्यों नहीं दिया जी?
हम्म।
ये तो इलीगल है, आपको कोई राहत नहीं मिली, निचली अदालत से भी हाई कोर्ट गए, फिर ये कैसी तैयारी है? कल रात को आपने ई फाइलिंग कर दी सुप्रीम कोर्ट में, फिर आज याद आया कि नहीं जी पहले तो निचली अदालत में ही जाना पड़ेगा, राउज एवेन्यू कोर्ट में जाना पड़ेगा, फिर आगे देखेंगे। अगर कुछ नहीं किया, सीधे सीधे सवालों के जवाब देने में क्या दिक्कत थी? ये आम आदमी के जहन में ये सवाल भी उठ रहे हैं प्रियंका।
तो मैं आम आदमी को बताना चाहूंगी कि हमने ईडी के हर समन का जवाब दिया, लिखित में जवाब दिया। हम ईडी के खिलाफ कोर्ट भी गए, हमने समन्स को चैलेंज भी किया, ईडी भी हमारे खिलाफ कोर्ट गई जिस केस में हमें बेल मिली। मैं ये भी बताना चाहूंगी, हमने ऑफर किया था कि आप लिखित में हमसे सवाल जवाब कर ले, हमने ये तक ऑफर किया था वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर ले, और हम तो कह रहे थे उसको आप पब्लिक भी कर दीजिए ताकि जनता को पता चले कि आखिर ईडी का कन्विक्शन रेट अंडर 0.4% क्यों है, क्यों इतनी वाहियात इन्वेस्टिगेशन रहती है ईडी की कि इतना लो उनका कन्विक्शन रेट है। अगर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होती सब हंसते उनके ऊपर, पता था हमें। तो ये देखिए, आप हमारी पॉलिसी, वैसे तो हमारी पॉलिसी भी still I believe is the most superior policy that India has ever seen. Unlike Gujarat जहां पे आपको स्पूरियस अल्कोहल मिलता है खुले में, जहां पे बीस हजार करोड़ का अवैध धंधा है और सारे भाजपा नेता उसमें शामिल हैं।
नहीं, मैं उसमें नहीं आ रहा हूं। एक ये बताइए, आप जो इतना हल्ला अब arvind kejriwal पर काट रही हैं, एक सेकेंड, ये विजय नायर आपका पूरा मीडिया कम्युनिकेशन को हेड कर रहे थे एक टाइम पे, हाँ या ना?
दिल्ली में भी ऐसा था, दिल्ली में भी ऐसा था। हाँ, तो हमारे वॉलंटियर थे जी,
थे ना, नजदीकी बताए जाते हैं, आज भी जेल में हैं, उन वहां हल्ला नहीं होता।
हाँ बिल्कुल हमारे वॉलंटियर थे, हमारे लीडर जी,
ट्रेल विजय नायर की भी एक ट्रेल है अपने आप में, गलत तो नहीं मैं कह रहा हूं?
वो भी बेल पे हैं अब,
हाँ, बेल पे किस लिए आए?
वो बेल पे हैं, रेगुलर बेल पे,
हाँ मालूम है मुझे क्यों आए।
मेडिकल ग्राउंड पे है। हाँ हाँ, मेडिकल ग्राउंड पे ही आए। But at the same time आप देखिए इसमें क्या हो रहा है संदीप जी, सबको पहले सीबीआई के अंडर धरा गया, सीबीआई में सबको बेल मिल गई सेम ऑफेंस में, उसके बाद बेल मिलते ही ईडी ने पकड़ लिया, क्योंकि पीएमएलए के अंडर आपको बेल मिलना लगभग नामुमकिन हो चुका है after the 2018 amendments that the BJP made through money bill route, which revived the unconst which revived section 45 of the PMLA Act, which was declared unconstitutional by the Supreme Court, which is an impossibility which in itself is under challenge before the Supreme Court. ये मजाक चल रहा है संदीप जी। मैं आपको 100% आश्वासन देकर कहती हूं कि हम लोग ना, we come from decent backgrounds, financial, decent financial backgrounds.
नहीं, मजाक तो आप भी कर रहे हैं। अब arvind kejriwal, आम आदमी party, आप लोग कह रहे हैं वो जेल से चलाएंगे, जेल से सरकार चलती है क्या?
नहीं, हाँ चल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी हमें, हमारी कैबिनेट बाहर ही है, हम सरकार चलाएंगे जी, बिल्कुल चलेगी।
चल जाएगी।
मैं आपको ये बता रहा हूं, और जनता चाहती है ये, हमने इस पर सर्वे किए, आपके सर्वे बता रहे हैं।
दस्तावेजों को दस्तखत कैसे करेंगे? कैबिनेट के फैसलों पर दस्तखत कैसे करेंगे arvind kejriwal?
कोर्ट जाएंगे, कोर्ट जाएंगे, परमिशन लेंगे, हो जाएगा, ये तो अलाउड है।
ओ,
हम संजय सिंह जी के साथ भी कर रहे हैं, वो अपने एरिया में फंड रिलीज करते हैं, वो होता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है लीगली।
ओ।
मैं आपको क्या कह रही हूँ संदीप जी, ये आपके दर्शकों को जानना बहुत जरूरी है कि हम साधारण परिवार से, साधारण लोग हैं बहुत, हम लोग वेल एस्टैब्लिश्ड भी हैं, हमने अपने अच्छे प्रोफेशंस, अपने अच्छे करियर्स छोड़ के हमें चाहिए था कि 2024 की इंडिया में हर जगह बिजली हो, हर जगह पानी हो, हर जगह अच्छी शिक्षा हो, हर जगह अच्छी हेल्थ हो। इस arvind kejriwal जी को विजन को बढ़ाने के लिए हम साथ आए थे। अब भाजपा में क्या हो रहा है कि क्रिमिनल्स, गुंडे मवाली।
तो उसमें शराब घोटाला करने की इजाजत थोड़ा दी गई थी।
नहीं तो हमने नहीं किया ना, हम आपको कितना आप बोलेंगे, आप आप।
नहीं किया। चलिए अभी।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP News आपको रखे आगे।